हेलो दोस्तों, Pratima GS Academy पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों करंट अफेयर शुरू करते हैं। आप लोग लाइक करें, शेयर करें। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें। शुरू करते हैं। आज का पहला पॉइंट है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के चुनाव को लेकर के। देखिए, अभी हाल ही में ग्रेग बार्कले को ग्रेग बार्कले को आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का अध्यक्ष जो है चुना गया है। अध्यक्ष इन्हें चुना गया। अब यहाँ पे प्रश्न आता है कि ये हैं कौन? तो पहले ये जान लीजिए कि 2020 में 2020 में इन्हें आईसीसी का अध्यक्ष बनाया गया था, यानी दो वर्ष ये इस पद पे रह चुके हैं। अब दोबारा फिर इन्हें इसी पद पे चुना गया है, यानी कि दो वर्ष के लिए इन्हें फिर से चुना गया है। दो वर्ष के लिए इन्हें पुनः अध्यक्ष बनाया गया है और इनको इस बार सर्वसम्मति से सर्वसम्मति से निर्विरोध चुना गया है। क्यों? क्या इनको कोई प्रतिद्वंदी नहीं था? था। कौन था? जिम्बाब्वे के थे तवेगमा मुकोहलानी। जिम्बाब्वे के तवेगमा मुकोहलानी ये अपना नाम वापस ले लिए और जब तवेगमा मुकोहलानी ने अपना नाम वापस ले लिया, बस बार्कले हो गए निर्विरोध। यानी कि ग्रेग बार्कले को आईसीसी का अध्यक्ष बनाया गया है, जो दो वर्ष के लिए चुना गया है। जिम्बाब्वे के तवेगमा मुकोहलाने का नाम वापस लेने मुको बार्कले को निर्विरोध चुना गया। ग्रेग बार्कले ऑकलैंड में कॉमर्शियल वकील हैं। ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि कॉमर्शियल वकील हैं कि क्या हैं, इंपॉर्टेंट ये है कि इनको दोबारा फिर से बनाया गया है और ये ऑकलैंड के निवासी हैं, ये आपको पता होना चाहिए। किसने अपना नाम वापस ले लिया? तो तवे गांव तवेगमा मुकोहलानी ने, जो जिम्बाब्वे के हैं, इन्होंने जब अपना नाम वापस लिया तब ये हो गए निर्विरोध। 2020 में इन्हें अध्यक्ष बनाया गया था और इस बार दोबारा दूसरी बार इन्हें चुना गया है। अब इसके साथ साथ एक और काम हुआ है जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
एक नाम है जय शाह। जय शाह को ये बीसीसीआई के सचिव हैं। अमित शाह का नाम सुने होंगे आप। अब आप सोचे जय शाह कौन हो सकते हैं, अमित शाह से ही जुड़े हुए कोई व्यक्ति होंगे। तो ये बीसीसीआई के अभी सचिव हैं। बीसीसीआई मतलब Bharat cricket council of India. तो इनको जो है बीसीसीआई के इंडियन क्रिकेट काउंसिल बोर्ड के जो सचिव हैं जय शाह को आईसीसी का वित्त एवं वाणिज्य मामलों की समिति का प्रमुख चुना गया है। बहुत बड़ा बात है ये। बीसीसीआई यानी कि बीसीसीआई के जो सचिव हैं जय शाह, इन्हें क्या बना दिया गया है? आईसीसी के वित्त वित्त और वाणिज्य मामलों के समिति के अध्यक्ष अध्यक्ष इन्हें बना दिया गया है। आईसीसी का स्थापना हुआ था 15 जून 1909 में। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का जो स्थापना हुआ था, इसका जो स्थापना हुआ था, ये हुआ था 15 जून 1909 में, और जो इसका हेडक्वार्टर है वो है दुबई में। हेडक्वार्टर कहाँ पे? दुबई में। जैसा से प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला पॉइंट है दुनिया का सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा। अब देखिए, उत्तर प्रदेश में वाराणसी से लेकर शुरू होगा और असम के डिब्रूगढ़ तक ये 3200 किलोमीटर का सफ़र तय होगा। और यह सफ़र की शुरुआत जो होगी 10 जनवरी 2023 से। ये जो 3200 किलोमीटर का सफ़र है ये 50 दिन में पूरा किया जाएगा। इसके दौरान यहाँ पे सुंदरवन डेल्टा, सुंदरवन वन कह सकते हो, डेल्टा कह सकते हो, काजीरंगा उद्यान, ऐसे कई अन्य स्थानों से होते हुए ये क्रूज सेवा चलाई जाएगी। इसका फायदा ये होगा, पहली चीज़ तो पर्यटन में बढ़ावा होगा, साथ ही अर्थव्यवस्था पे अच्छा प्रभाव पड़ेगा। तो इसके लिए शुरू किया गया है। यानी वाराणसी से डिब्रूगढ़, उत्तर प्रदेश के वाराणसी से असम के डिब्रूगढ़ तक यह जाएगी और काशी से 10 जनवरी 2023 से यह सेवा शुरू किया जाएगा। 3200 किलोमीटर का सफ़र 50 दिनों में तय किया जाएगा। इसके अंतर्गत सुंदरवन, काजीरंगा उद्यान, ये सब होते हुए ये सफ़र तय होगा। अगला पॉइंट है सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूर्ण प्रतिबंध। देखिए, ये जो अधिसूचना जारी किया गया था अगस्त 2021 में ही जारी किया गया था और इस पॉइंट को हम पढ़ा भी चुके हैं, लेकिन यहाँ पे मेंशन करने का केवल ये मतलब है कि अभी हाल ही में भी इस पर पर्यावरण मंत्रालय ने एक एडवाइजरी जारी किया है, एक अधिसूचना जारी किया है और इस पे साफ-साफ निर्देश दिया गया है कि 1 जुलाई 2022 से जो पूर्ण प्रतिबंधित है सिंगल यूज प्लास्टिक, उसमें क्या-क्या शामिल होता है। पहले चीज़ तो आप जान लीजिए कि जो सिगरेट के ऊपर की प्लास्टिक होती है, सिगरेट की ऊपर की प्लास्टिक, चम्मच प्लास्टिक वाले जो आते हैं, कांटा, चम्मच, कांटा, ग्लास, ऐसे ही जो एक बार इस्तेमाल करने के बाद फेंक दिए जाते हैं उसे ही सिंगल यूज के प्लास्टिक के रूप में जाना जाता है, उनका दोबारा प्रयोग नहीं होता है, उस पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। और पर्यावरण मंत्रालय ने साफ निर्देश दिया है कि उस पर अब अगर कहीं भी कोई पकड़ा जाता है तो बहुत ही कठिन उसके ऊपर कार्रवाई की जाएगी और इसका जो मैन्युफैक्चरिंग है वो सारे इसके सारे बंद कर दिए का निर्देश दिया गया है। यानी कि 100 माइक्रॉन या 75 माइक्रॉन से ज़्यादा प्लास्टिक अब इस्तेमाल नहीं होगा। यानी कि 12 अगस्त की एडवाइजरी को 1 जुलाई 2022 तक इसे प्रतिबंधित करने का जो निर्देश दिया गया था उस पर पुनः एक्शन लिया गया है। अगला पॉइंट है प्रसार भारती का सीईओ। सीईओ मतलब होता है मुख्य कार्यकारी अधिकारी, मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। तो इसे बनाया गया है गौरव द्विवेदी को।
गौरव द्विवेदी एक वरिष्ठ आईएएस ऑफिसर हैं, एक वरिष्ठ आईएएस ऑफिसर हैं। ये छत्तीसगढ़ कैडर के कैडर के उन्नीस सौ पंचानवे बैच के आईएएस हैं। इनको प्रसार भारती का सीईओ बनाया गया है। इसके पहले शशि शेखर वेमपति, शशि शेखर वेमपति 2017 से लेकर के 2022 तक प्रसार भारती के सीईओ थे, यानी मुख्य कार्यकारी अधिकारी थे। लेकिन जब इनका कार्यकाल समाप्त हो गया शशि शेखर जी का, तब मयंक अग्रवाल, मयंक अग्रवाल को प्रसार भारती का कार्यवाहक, प्रसार भारती का कार्यवाहक सीईओ बनाया गया था। मयंक अग्रवाल जी कौन हैं? ये दूरदर्शन के निदेशक और एमडी हैं। मयंक अग्रवाल को कार्यवाहक सीईओ बनाया गया था। मयंक अग्रवाल दूरदर्शन के दूरदर्शन के महानिदेशक हैं। और जब कोई प्रसार भारती पर, प्रसार भारती का कोई सीईओ जब नहीं था, पद खाली था, तो इन्हें कार्यवाहक पद दिया गया और अब गौरव द्विवेदी जी को इस पद के पर नियुक्त कर दिया गया है। यानी प्रसार भारती का सीईओ गौरव द्विवेदी को बनाया गया है। शशि शेखर वेमपति 2017 से 22 तक थे, लेकिन जब इन्होंने पद छोड़ा तब मयंक अग्रवाल कार्यवाहक सीईओ थे और उसके बाद में गौरव द्विवेदी जो छत्तीसगढ़ कैडर के आईएएस अधिकारी हैं, उन्नीस सौ पंचानवे बैच के आईएएस अधिकारी हैं, इनको प्रसार भारती का सीईओ बना दिया गया है। तो दोस्तों, मैं अपने क्लास को समाप्त करता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।